Hello friends, welcome to SSC maker. दोस्तों, हमने railway ntpc group d परीक्षा के लिए क्रैश कोर्स स्टार्ट कर दिए हैं और इस क्रैश कोर्स में हम देखेंगे general awareness के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। देखिए दोस्तों, होता क्या है, railway ntpc group d परीक्षा में लगभग 70 से 80% क्वेश्चन रिपीट करते हैं, यानी प्रीवियस ईयर से पूछे जाते हैं। दोस्तों, अगर आप सारे पेपर तैयार कर लेते हैं तो आपके 70 से 80% क्वेश्चन यहाँ से तैयार हो जाएंगे। और मैं आपको बताते चलूँगी कि कौन-कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और कौन-कौन से क्वेश्चन ज़्यादा रिपीट होते हैं। तो ये देखिए क्रैश कोर्स का चालीसवां वीडियो है। और दोस्तों, ये railway ntpc 18 अप्रैल 2016 सिर्फ सेकंड का क्वेश्चन है, यानी सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आइए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कंप्यूटर शब्दावली में MIPS का अर्थ क्या है? तो दोस्तों वह है माइक्रो इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग स्टोरेज। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, उत्तल दर्पण का प्रयोग किस में किया जाता है? तो वह यूज़ होता है वाहनों में रियर व्यू मिरर के तौर पे। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से अमेरिकी गोल्फ खिलाड़ी कौन है? तो उनका नाम है टाइगर वुड्स। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पानी का घनत्व क्या है? तो दोस्तों वह है नौ सौ सत्तानवे किलो घन मीटर। ठीक है, जल या पानी दोस्तों क्या है, एक आम रासायनिक पदार्थ है जिसका अणु दो हाइड्रोजन परमाणु और पीने के पानी के लाभ एक ऑक्सीजन परमाणु से बना है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों वह कब की गई थी? वह हुई थी 1950 में। ठीक है, उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को स्वतंत्रता मिलने के बाद 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ था और साथ ही भारत का सर्वोच्च न्यायालय भी अस्तित्व में आया। और इसकी जो पहली बैठक है वह हुई थी दोस्तों 28 जनवरी 1950 को। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्वनि के नाप की यूनिट क्या है? तो वह है डेसिबल। ठीक है, डेसिबल जो है एक लघुगण की इकाई है जो प्राय शक्ति और ध्वनि तीव्रता आदि भौतिक राशियों के लिए प्रयुक्त होती है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शक्कर के घोल में शक्कर एक क्या है? तो वह होता है घुला हुआ पदार्थ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कंप्यूटर के किस भाग को नर्व सेंटर कहा जाता है? तो वह कहलाता है दोस्तों कंट्रोल यूनिट। ठीक है, कंट्रोल यूनिट को जो है कंप्यूटर का नर्व सिस्टम या सेंटर कहा जाता है। और हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, किस विटामिन की कमी से स्कर्वी रोग होता है? तो वह कौन सा विटामिन है? विटामिन सी, ठीक है। स्कर्वी जो है दोस्तों विटामिन सी की कमी के कारण होने वाला एक रोग है और ये विटामिन जो है मानव में कोलेजन के निर्माण के लिए आवश्यक होता है। इसके अलावा इसमें शरीर खासकर जांघ और पैर में जो है चकत्ते पड़ जाते हैं और रोग बढ़ने पर जो है मसूड़े सूज जाते हैं और फिर दांत गिरने लगते हैं। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस क्रिकेट खिलाड़ी को एमसीसी लॉर्ड्स की मानद सदस्यता प्रदान की गई थी? तो वह कौन है? सचिन तेंदुलकर। इनको जो है दोस्तों ये सदस्यता कब मिली थी? 2015 में। अगर बात करें वीरेंद्र सहवाग की तो दोस्तों इनको मिला था 2016 में। याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो SSC MAKER को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस उपकरण में जायरोस्कोप का प्रयोग किया जाता है? तो वह होता है दोस्तों कंप्यूटर माउस में, ठीक है। जायरोस्कोप जो है दोस्तों इसका इस्तेमाल मोबाइल गेम खेलने में भी किया जाता है। जब हम रेसिंग गेम खेलते हैं और कार को दाएँ या बाएँ मोड़ने के लिए मोबाइल फ़ोन को दाएँ या बाएँ घुमाते हैं तब ऐसा इसी सेंसर की वजह से होता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तेरहवीं सदी में बख्तियार खिलजी ने बंगाल के किस राजा को पराजित किया था? तो वह है दोस्तों लक्ष्मण सेन, ठीक है। ग्यारह सौ तिरानवे में जो है दोस्तों विश्व प्रसिद्ध नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय को जलाकर राख दे, राख कर देने वाले खिलजी ने यहाँ पे जो है 1203 में हमला किया था और इस किले में जो है बंगाल के राजा लक्ष्मण सेन और बख्तियार खिलजी के बीच भीषण युद्ध हुआ। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? तो वह थे अल्फ्रेड नोबल, ठीक है। अल्फ्रेड नोबल का जो जन्म है दोस्तों स्वीडन में 21 अक्टूबर 1833 को हुआ था और अल्फ्रेड जो है दोस्तों रसायन शास्त्री और इंजीनियर थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पहले के चेरा वंश ने किस राज्यों पर शासन किया था? तो वह कौन है दोस्तों? तमिलनाडु और केरल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? तो वह सेलिब्रेट होता है 4 फरवरी को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, शरीर का कौन सा अंग खून के शुद्धिकरण से संबंधित है? तो दोस्तों वह है गुर्दे, ठीक है। मानव शरीर का एक और महत्वपूर्ण अंग है किडनी, जो मानव को जीवन प्रदान करने के लिए विभिन्न कार्य करता है और हमारे शरीर में किडनी का जो उपयोग है रसायनों के संतुलन को बनाए रखने के लिए किया जाता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आनुवांशिकता के नियम किसने प्रस्तावित किए थे? तो उनका नाम क्या है दोस्तों? ग्रेगर मेंडल। ठीक है, ये कौन है? एक जर्मन भाषी ऑस्ट्रेलियाई ऑगस्टेनियन पादरी और वैज्ञानिक थे और इन्होंने जो है आनुवांशिकी का जनक कहा जाता है इनको। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस साम्राज्य के दौरान चिन्ना केशवा मंदिर का निर्माण किया गया था? तो वह है दोस्तों होयसल। ठीक है, ये जो मंदिर है होयसल काल में बना हुआ है और इसमें कुल जो है दोस्तों अड़तालीस नक्किशा नक्का जो काशीदार खंभे हैं और जिनमें जो है भिन्न भिन्न प्रकार की डिज़ाइन बनी हुई है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्ट्रेट ड्राइव पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों उनका नाम क्या है? सुनील गावस्कर। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय फिल्म उद्योग के सेलुलॉइड मैन का नाम बताएं जिनकी मृत्यु हाल ही में हुई है। दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है 2016 की, तो उनका नाम क्या है बताइए? वह है दोस्तों पी के नायर। ठीक है, पी के नायर कौन है? एक भारतीय फिल्म अभिलेखक थे और उनके उन्होंने जो है पुरानी फिल्मों को संजोने के लिए जो है उन्नीस सौ चौंसठ में पुणे में राष्ट्रीय फिल्म संग्रहालय शुरू किया। याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, नेत्राणी द्वीप कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों वह है अरब सागर में। ठीक है दोस्तों, नेत्राणी जो है भारत का एक छोटा सा द्वीप है जो अरब सागर में स्थित है और एक कर्नाटक के तट से दूर है, जो भटकल तालुका के मंदिर शहर जो है मधुरेश्वर से लगभग 10 समुद्री मील की दूरी पर स्थित है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे ब्लैक ब्यूटी कहा जाता है? तो वह है मार्स से कोयले के रंग का पत्थर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मिस्र का सबसे बड़ा पिरामिड कौन सा है? तो दोस्तों वह है खुफू पिरामिड। ठीक है, दुनिया के सात अजूबों में गीज़ा का महान पिरामिड जो है सबसे पुराना है और यह पिरामिड जो है दोस्तों 2560 ईसा पूर्व के करीब बनवाया गया था और ये दोस्तों 3800 सालों से जो है दुनिया की सबसे ऊंची बनावट है और प्राचीन मिस्र के जो खुफू पिरामिड है उसको महान गीज़ा पिरामिड के नाम से जाना जाता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, अंतरिक्ष की सैर करने वाली सर्वप्रथम चीनी महिला कौन थी? तो उनका नाम है लिउ योंग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत की स्वतंत्रता के तुरंत बाद गोवा डैश राज्य था, तो वह था पुर्तगाली। ठीक है दोस्तों, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत को आज़ादी मिल गई थी, लेकिन गोवा जो है 14 साल बाद भारत का हिस्सा बना और वह 19 दिसंबर 1961 का दिन था जब गोवा को पुर्तगालियों से आज़ाद कराया गया। इसलिए जो है 19 दिसंबर को गोवा में मुक्ति दिवस मनाया जाता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, सूखी बर्फ क्या है? तो वह है कार्बन डाइऑक्साइड का ठोस रूप। ठीक है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड जो है दोस्तों सूखी बर्फ इसलिए कहते हैं इसे क्योंकि सामान्य बर्फ की तरह यह ठोस द्रव में परिवर्तित नहीं होती, बल्कि वायुमंडलीय दाब और 78.7 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर ठोस से सीधे गैस में परिवर्तित हो जाती है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, लोकसभा की अध्यक्ष सुमित्रा महाजन किस निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करती हैं? तो वह है इंदौर से। ठीक है दोस्तों, सुमित्रा महाजन जो है भारतीय राजनेत्री और भारत के सोलहवीं लोकसभा की अध्यक्ष हैं। अगर बात करें दोस्तों प्रेजेंट में तो वह कौन है? ओम बिरला। ठीक है, याद रखिएगा, Om Birla is an Indian politician who is the seventeenth and current speaker of the Lok Sabha. Okay, next question पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, किस भारतीय शहर को गुलाबी शहर भी कहा जाता है? तो दोस्तों आप सभी जानते होंगे वह कहलाता है जयपुर। ठीक है दोस्तों, जयपुर जो है पिंक सिटी के नाम से लोकप्रिय है। क्यों? क्योंकि यहाँ की संरचनाओं के निर्माण के लिए जो है गुलाबी रंग के पत्थर का इस्तेमाल किया गया है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, सौर ऊर्जा द्वारा पूर्ण रूप से संचालित विश्व का सर्वप्रथम हवाई अड्डा कौन सा है? तो दोस्तों कोचिन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। ठीक है, कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है दुनिया का पहला पूर्ण सौर ऊर्जा संचालित हवाई अड्डा। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने जो है केरल में कोचिन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे लिमिटेड को दुनिया का पहला पूर्ण सौर ऊर्जा संचालित हवाई अड्डा स्वीकृत किया है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कंप्यूटर के संबंध में डब्ल्यू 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 का विस्तार क्या है? फुल फॉर्म बतानी है तो वह है वर्ल्ड वाइड वेब। याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए SSC MAKER को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, क्रिस्टियानो रोनाल्डो फुटबॉल खिलाड़ी किस देश का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो वह है पुर्तगाल। ठीक है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो है दोस्तों डॉस सैंटोस अवियारो, जिसे आमतौर पर जो है क्रिस्टियानो रोनाल्डो के नाम से जाना जाता है, ये कौन है? एक पुर्तगाली पेशेवर फुटबॉल खिलाड़ी। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, देशबंधु नवयुवक संघ का गठन किसने किया था? तो दोस्तों वह कौन थे? तिरुपर कुमरन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मेकिंग इंडिया ऑसम पुस्तक के लेखक कौन है? तो उनका नाम है चेतन भगत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट के मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ के रूप में सत्य नडेला की जगह किसने ली है? तो उनका नाम क्या है? स्टीव वॉल्मर। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बांग्लादेश को किस देश से स्वतंत्रता मिली? तो वह है दोस्तों पाकिस्तान। ठीक है, बंगबंधु के नाम से विख्यात शेख मुजीबुर रहमान के द्वारा जो है 25 मार्च 1971 की आधी रात के बाद पाकिस्तान से जो है अपने देश की आज़ादी की घोषणा की गई और उसके बाद उन्हें जो है पाकिस्तानी सेना द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया। ठीक है, गिरफ्तार कर लिया गया था और 26 मार्च 1971 को बांग्लादेश की स्वतंत्रता की घोषणा के साथ मुक्ति युद्ध की शुरुआत हो गई थी। याद रखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये थे क्रैश कोर्स में general awareness के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और SSC MAKER को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच दोस्तों।